हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हमें विद्युत रसायन चैप्टर में किस किस टॉपिक को कवर करना है और उसके साथ ही हम कुछ टॉपिक को यहाँ पढ़ेंगे भी। इस चैप्टर में हमें सेल के बारे में पढ़ना है। सेल दो प्रकार के हैं, विद्युत अपघटनी सेल व विद्युत रासायनिक सेल। तो हम देख रहे हैं कि ऐसे सेल जो विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं, विद्युत अपघटनी सेल होते हैं, और ऐसे सेल जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, विद्युत रासायनिक सेल होते हैं। तो हम देख रहे हैं कि कुछ टॉपिक जो हम पिछली वीडियोस में पढ़ चुके हैं, जो कि विद्युत अपघटनी सेल से रिलेटेड थे। तो उसमें था विद्युत अपघट्य विलयन की चालकता, उसमें हमने तुल्यांक चालकता और मोलर चालकता के बारे में पढ़ा था। तुल्यांक यानी लैम्डा एम और मोलर चालकता यानी लैम्डा ई क्यू। इसके अतिरिक्त दुर्बल व प्रबल वैद्युत अपघट्यों के लिए सांद्रता का मोलर चालकता के साथ परिवर्तन देखा था और कोलराउश का नियम पढ़ा था। तो इन तीन टॉपिक्स को हम कवर कर चुके हैं और इससे रिलेटेड कुछ टॉपिक्स हैं जो अभी हम इस यहाँ इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। वो टॉपिक हैं विद्युत अपघटन, विद्युत अपघटनी सेल और विद्युत अपघटन के नियम जो कि फैराडे ने दिए थे। तो इन तीन टॉपिक्स को यहाँ पे पढ़ेंगे। और हमें विद्युत रासायनिक सेल, जिसको हम गैल्वेनिक सेल कहते हैं या फिर वोल्टीय सेल कहते हैं, इसके बारे में में भी पढ़ना है, जिसको हम आगे की वीडियोस में पढ़ेंगे। लेकिन इसमें कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं उसको एक बार हम यहाँ पे देख लेंगे ताकि आगे पढ़ने में आसानी होगी। तो यहाँ पे हमें डेनियल सेल के बारे में पढ़ना है, जो कि एक विशेष प्रकार का विद्युत रासायनिक सेल होता है। इस सेल में हम देखते हैं कि जिंक और कॉपर की छड़ को इलेक्ट्रोड की भांति यूज़ किया जाता है। और यहाँ पे हमें डेनियल सेल के क्रियाविधि को भी पढ़ना है। इसके अलावा इलेक्ट्रोड विभव पढ़ना है, विद्युत रासायनिक श्रेणी पढ़नी है जो कि आप पढ़ भी चुकी होंगी, और नेर्नस्ट समीकरण पढ़ना है। इस समीकरण के द्वारा हम विद्युत रासायनिक सेल के इलेक्ट्रोड विभव को ज्ञात करेंगे। तो ये चार टॉपिक हैं जो इससे रिलेटेड हैं। और ईंधन सेल भी पढ़ना है जो कि एक विशेष प्रकार का विद्युत रासायनिक सेल है। यानी यहाँ पे हमें कुल तीन सेलों के बारे में पढ़ना है और इसके अलावा एक और टॉपिक है संक्षारण, जो इस सेल से अलग है। तो अब हम इन टॉपिक्स को स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले देखेंगे विद्युत अपघटन। तो हम देखते हैं कि विद्युत अपघटन एक प्रक्रिया है, यानी एक प्रक्रम है जिसमें विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। तो परिभाषा हम लिख सकते हैं कि वह प्रक्रम जिसमें विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती या हो जाती है, वह प्रक्रम विद्युत अपघटन कहलाता है।
अगला टॉपिक हम देखते हैं विद्युत अपघटनी सेल। तो हम देखते हैं कि इस प्रक्रम को करने के लिए, यानी विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए जिस सेल की आवश्यकता होती है उसे हम विद्युत अपघटनी सेल कहते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो विद्युत ऊर्जा है वो बैटरी द्वारा विद्युत धारा प्रवाहित करने पे प्राप्त होती है और फिर सेल के द्वारा विद्युत ऊर्जा को जब हम रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं तो इसी रासायनिक ऊर्जा के द्वारा रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होती है और ये रासायनिक अभिक्रियाएँ रिडॉक्स अभिक्रिया होती हैं, यानी ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रिया होती है। तो हम देख सकते हैं कि इस सेल में जब हम बैटरी के द्वारा विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो रासायनिक अभिक्रियाएँ संपन्न होंगी। अब हम विद्युत अपघटनी सेल की संरचना और इसकी क्रियाविधि को देखेंगे। तो हम देखते हैं कि विद्युत अपघटनी सेल में विद्युत अपघटनी विलयन लिया जाता है। तो यहाँ पे विद्युत अपघटनी विलयन लिया गया है और इस विलयन में दो धात्विक या फिर ग्रेफाइट की छड़ें डाली जाती हैं। तो यहाँ पे दो छड़ें हैं, ये धातु की या ग्रेफाइट की हो सकती हैं और इन छड़ों को आपस में बैटरी से जोड़ के विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि विद्युत धारा प्रवाहित करने पे यहाँ पे रासायनिक अभिक्रियाएँ संपन्न होंगी। तो इन छड़ों पे रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होती हैं तो एक छड़ पे ऑक्सीकरण अभिक्रिया होती है और दूसरी छड़ पे हम देखते हैं अपचयन अभिक्रिया होती है। तो जिस छड़ पे ऑक्सीकरण की अभिक्रिया होती है उसे हम एनोड कहते हैं और जिस छड़ पे अपचयन की अभिक्रिया होती है उसे हम कैथोड कहते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि विद्युत अपघटनी सेल में एनोड जो होता है वो धन विद्युतीय होता है, जबकि कैथोड ऋण विद्युतीय होता है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है ये कि एनोड धन विद्युतीय और कैथोड जो है ऋण विद्युतीय होगा, क्योंकि जब आप आगे विद्युत रासायनिक सेल पढ़ेंगे तो उसमें डेनियल से सेल जब पढ़ेंगी तो वहाँ पे देखिएगा कि आप एनोड जो होगा वो ऋण विद्युतीय हो जाएगा और कैथोड धन विद्युतीय। ये चीज़ तो दोनों के लिए सेम रहेगी, मतलब हमेशा एनोड पे ऑक्सीकरण होगा और कैथोड पे अपचयन होगा, फिर चाहे वो विद्युत अपघटनीय सेल हो या विद्युत रासायनिक सेल हो, दोनों के लिए सेम रहेगा, लेकिन उनका चार्ज जो है वो चेंज होगा। अब आगे हम फैराडे के विद्युत अपघटन के नियम देखेंगे। तो इसके दो नियम हैं। प्रथम नियम है कि इलेक्ट्रोड पर मुक्त या एकत्रित पदार्थ विद्युत आवेश के समानुपाती होता है। तो ये इलेक्ट्रोड पे मुक्त या एकत्रित पदार्थ क्या है उसको समझ लेते हैं। तो हम देखते हैं कि जब हम विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो हम देखते हैं कि विलयन से कोई पदार्थ जो है इस छड़ पे जाके या तो एकत्रित होता है या फिर छड़ पे आता है और अगर गैसीय अवस्था में होता है तो यहाँ से यह मुक्त हो जाता है। यानी हम देख रहे हैं कि इस अभिक्रिया में इलेक्ट्रोड पे या तो पदार्थ मुक्त होता है या एकत्रित होता है और ये जो है विद्युत आवेश के मतलब बैटरी द्वारा प्रवाहित विद्युत आवेश के समानुपाती होता है। मतलब जितना अधिक विद्युत आवेश जो है बैटरी के द्वारा प्रवाहित किया जाएगा, उतना अधिक हम देखेंगे पदार्थ इस पे एकत्रित होगा या फिर पदार्थ यहाँ से मुक्त होगा, क्योंकि ये एक दूसरे के समानुपाती है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं, मान लीजिए कि अगर मुक्त या एकत्रित पदार्थ को हम कैपिटल डब्ल्यू मान लें और बैटरी के द्वारा प्रवाहित आवेश को हम कैपिटल क्यू मान लेते हैं, तो चूँकि हम जानते हैं कि क्यू आवेश is equal to होता है I T, विद्युत धारा गुणे समय अंतराल। तो यहाँ पे हम क्यू की जगह लिख सकते हैं डब्ल्यू समानुपाती I T. अब हम समानुपाती साइन को इक्वल में चेंज करेंगे और एक नियतांक जेड लगा देते हैं, तो ये हो जाएगा जेड आई टी. तो इस प्रकार हमें एक इक्वेशन मिल जाएगा और इसमें जेड जो है, नियतांक जो है, उसको हम कहते हैं विद्युत रासायनिक तुल्यांक। इसे ही हम फैराडे के विद्युत अपघटन का प्रथम नियम कहते हैं। अब आगे हम देखते हैं द्वितीय नियम। फैराडे के विद्युत अपघटन के द्वितीय नियम में हम देखते हैं कि यदि हम विद्युत अपघटनी विलयन, बहुत सारे विद्युत अपघटनी विलयन को आपस में हम श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं, जैसे यहाँ पे हम सिल्वर नाइट्रेट, कॉपर सल्फेट और सल्फ्यूरिक अम्ल के विलयन को आपस में श्रेणी क्रम में जोड़े हुए हैं और उन सभी विलयनों में अगर हम समान धारा यानी समान आवेश प्रवाहित करते हैं तो हम देखते हैं कि इलेक्ट्रोड से मुक्त या एकत्रित पदार्थ की जो मात्रा होती है, मतलब कि इन इलेक्ट्रोड पे जो पदार्थ मुक्त होगा, विलयन से कोई पदार्थ जाएगा जो इस छड़ से मुक्त होगा या एकत्रित होने लगेगा इस पे, तो वो उस पदार्थ की जो मात्रा होती है वो इस विलयन, मतलब कि जो पदार्थ इस पे एकत्र होता रहेगा उस पदार्थ के तुल्यांकी भार के समानुपाती होती है। मतलब जिस पदार्थ का तुल्यांकी भार अधिक होगा वो उतनी ही अधिक मात्रा में उस पर एकत्र होगी या वहाँ से मुक्त होगी। जैसे मान लीजिए कि इस विलयन में एजी जो है इस छड़ पे जाके एकत्रित होती है और इस विलयन में कॉपर जो है छड़ पे जाके एकत्र हो रही है और इस विलयन में हाइड्रोजन जाके एकत्र होगी, लेकिन चूँकि हाइड्रोजन गैस है, गैसीय अवस्था में बनेगी, इसलिए गैस एकत्र ना होके बल्कि यहाँ से मुक्त हो जाएगी। तो अगर अब हम यहाँ पे इन दोनों विलयनों को देखते हैं तो हम देखते हैं कि अगर इसमें एजी एकत्र हो रहा है तो एकत्रित एजी का जो द्रव्यमान होगा और बटे में हम लें एकत्रित कॉपर का द्रव्यमान, तो ये बराबर हो जाएगा एजी का तुल्यांकी भार, जिसका द्रव्यमान है उसका तुल्यांकी भार बटे में कॉपर का तुल्यांकी भार, यानी द्रव्यमान जो है वो तुल्यांकी भार के समानुपाती होगा। अब इसी तरीके से हम इन दोनों विलयनों के लिए भी इस तरह के फॉर्मूले को लिख सकते हैं। तो हम देख सकते हैं इसके लिए फॉर्मूला हो जाएगा एकत्रित कॉपर का द्रव्यमान बटे में मुक्त हाइड्रोजन का द्रव्यमान। हाइड्रोजन गैस है इसलिए एकत्र नहीं होगी बल्कि छड़पे से मुक्त हो जाएगी, बराबर होगा कॉपर का तुल्यांकी भार बटे में हाइड्रोजन का तुल्यांकी भार। तो यही फैराडे के विद्युत अपघटन का द्वितीय नियम था।